Target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो हम लोग बात करेंगे सबसे पहले पुलिस कांस्टेबल भर्ती की, उसके बाद हम लोग बात करेंगे यूपी ट्रिपल एस सी की। जैसा कि पहले से ही अनुमान लगाया जा रहा था कि 11 फरवरी को पुलिस कांस्टेबल भर्ती की परीक्षा नहीं हो पाएगी, वही चीज़ें अब दिखने लगी हैं। नया पत्र जारी हुआ है, पहले उस पत्र को देखते हैं, सारी चीज़ें स्पष्ट हो जाए। तो वीडियो को आप लोग जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जो नए छात्र हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आप लोगों को उत्तर प्रदेश की सभी भर्तियों के बारे में ऑथेंटिक जानकारियाँ सबसे पहले मिलती रहें। रेणुका मिश्र आईपीएस हैं और पुलिस भर्ती प्रोन्नत बोर्ड की अध्यक्ष हैं, चेयरमैन हैं, उनकी तरफ से ये पत्र जारी किया गया है। आज की डेट यहाँ पर पड़ी हुई है और नीचे यहाँ पर लिखा कि परीक्षा केंद्रों की उपयुक्तता और उन परीक्षा केंद्रों द्वारा उपयुक्तता एवं उन परीक्षा केंद्रों द्वारा उक्त परीक्षा केंद्र दिनांक 11 फरवरी 2024 को कराए जाने के संबंध में सहमति या उनका विवरण निर्धारित किए गए प्रारूप में दिनांक 28 दिसंबर तक बोर्ड को उपलब्ध कराने की अपेक्षा की गई थी। तो परीक्षा केंद्रों से सहमति मांगी गई थी कि 11 तारीख को, जो 11 फरवरी को परीक्षा आयोजित करवाना है, परीक्षा केंद्र खाली है ना या नहीं खाली है। मैंने भी आप लोगों को बहुत सारे पत्र दिखाए गए दिखाए थे जो डीआईओएस को भेजे गए थे और उसी क्रम में नीचे जानकारी दी गई है। नीचे लिखा कि उक्त क्रम में आपसे अपेक्षा की जाती है कि पूर्व में प्रेषित की गई परीक्षा केंद्रों की दिनांक 18 फरवरी को भी उपलब्धता, उपयुक्तता एवं उन परीक्षा केंद्रों द्वारा उक्त परीक्षा कराए जाने के संबंध में उनकी उक्त तिथियों पर सहमति तथा उनका विवरण निर्धारित किए गए प्रारूप में दिनांक 31 दिसंबर तक इस बोर्ड को उपलब्ध कराने का कष्ट करें। इस संबंध में यह भी अनुरोध है कि विवरण भेजते समय यह स्पष्ट अंकित किया जाए कि कौन से केंद्र दोनों तिथियों यानी 11 फरवरी को कौन से केंद्र खाली है और 18 फरवरी को कौन से केंद्र उपलब्ध हैं या सहमत हैं, कौन से परीक्षा केंद्र केवल 11 के लिए खाली है और कौन से परीक्षा केंद्र 18 फरवरी के लिए उपलब्ध है। तो जहां तक आ, मेरा अनुमान है, मुझे लगता है कि 11 फरवरी को पुलिस कांस्टेबल भर्ती की परीक्षा नहीं हो पाएगी, क्योंकि लगभग साढ़े दस लाख विद्यार्थियों ने आवेदन किया है समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने इसके बारे में घोषणा भी कर दी है। और 25 अब तो चूंकि पुलिस कांस्टेबल भर्ती में तीन साल की उम्र सीमा में विस्तार भी कर दिया गया कर दिया है, तो कम से कम पाँच लाख से अब अधिक आवेदन आएंगे। यानी कि जो अनुमान 25 लाख का था वो अब 30 लाख या 32 लाख के आसपास हो सकता है और हो सकता है कि 35 लाख भी आवेदन हो जाए। और इसलिए चूंकि एक ही पाली में ये परीक्षा होनी है पुलिस कांस्टेबल भर्ती की, तो मुझे नहीं लगता कि 11 तारीख को कोई भी परीक्षा केंद्र खाली रहेगा और दोनों परीक्षा एक साथ हो सकती हैं। इसलिए अब ये 8 फरवरी को परीक्षा होगी और मैंने आप लोगों से यही कहा था कि फरवरी में निश्चित तौर पर आपकी परीक्षा हो जाएगी। तो 11 फरवरी है या 18 फरवरी है, मैं आपको जानकारी देता ही रहूंगा, लेकिन बहुत जल्द आपकी परीक्षा होने जा रही है।
अब बात हो रही थी यूपी ट्रिपल एस सी की, तो आज बहुत सारे जो छात्र विभिन्न भर्तियों को लेकर के पिकअप भवन गए थे और आज अधिकारियों से वार्ता हुई है और विभिन्न भर्तियों के परिणाम को लेकर के भी विद्यार्थी गए थे और नए विज्ञापन को लेकर के भी। तो नए विज्ञापन की अगर हम लोग बात करें तो नए विज्ञापन में एजीटीए के विद्यार्थी थे, जिनसे ये कहा गया है कि आप लोगों को जो, जो डाटा था वो कृषि निदेशालय से और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से यूपी ट्रिपल एस सी पहुंच गया है। अब मीटिंग होनी है, अब आपके विज्ञापन पर काम हो रहा है, जैसी मीटिंग संपन्न हो जाएगी वैसे ही आप लोगों को जो विज्ञापन है वो जारी कर दिया जाएगा। निश्चित तौर पर कुछ नहीं कहा गया है, लेकिन अब ये मान करके चलिए कि जनवरी के महीने में आप लोगों का जो नोटिफिकेशन है वो जारी हो सकता है, नंबर एक। अब बात करें विभिन्न भर्तियों के परिणाम को लेकर के जो विद्यार्थी गए थे, डीवी को लेकर के जो विद्यार्थी गए थे, उन विद्यार्थियों से सचिव जो यूपी ट्रिपल एस सी के चेयरमैन हैं, उन्होंने कहा है कि आपकी भर्तियों के जो परिणाम है, हमको बहुत सारे परिणाम जारी करने हैं, केवल एक भर्ती की बात नहीं करेंगे और आप लोगों के जो परिणाम है वो जनवरी में जारी हो जाएंगे। वहीं पर एजीटीए की अगर हम लोग बात करें तो चौंतीस सौ छियालीस पदों पर विज्ञापन जारी होगा। इस महीने उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से ज़्यादा उम्मीदें अब नहीं है। ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो आपको अच्छा लगा हो, आपके काम का हो तो लाइक अवश्य कर दें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।